नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज का हमारा टॉपिक है लंबवत अक्ष प्रमेय। तो आइए अब हम ये जानते हैं कि लंबवत अक्ष प्रमेय क्या होता है, कहाँ पे अप्लाई होता है और किस प्रकार से इसे ज्ञात किया जा सकता है। तो देखिए, इसे समझने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था। तो पिछले वीडियो में हमने जड़त्व आघूर्ण के बारे में पढ़ा था और हमने ये जाना था कि जड़त्व आघूर्ण किसी वस्तु का गुण होता है जो क्या कार्य करता है, वस्तु के घूर्णन गति करने का विरोध करता है। यानी मान लेते हैं कि कोई वस्तु है और वह किसी बिंदु के सापेक्ष या किसी अक्ष के चारों तरफ घूर्णन गति करता है, तो जो वस्तु का जड़त्वाघूर्ण होगा वह वस्तु के घूर्णन गति करने का विरोध करेगा। और यहाँ पर आपने जड़त्वाघूर्ण की वैल्यू कुछ इस प्रकार से कैलकुलेट किया था कि यहाँ पर मान लिया था कि कोई अक्ष है वाई वाई डैश और इसी अक्ष के परितः एम द्रव्यमान का कोई पिंड घूर्णन गति कर रहा है, तो यहाँ से जड़त्वाघूर्ण की वैल्यू को आपने कैलकुलेट किया था और इसका मान आया था I is equal to M into R square, जहाँ m पिंड का द्रव्यमान है और r क्या है, तो देखिए यहाँ पर पिंड इस अक्ष के चारों तरफ घूर्णन गति कर रहा है, तो इसी अक्ष से पिंड के बीच की दूरी r है, तो यहाँ से I की वैल्यू थी I is equal to M into R square. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आपने जड़त्व आघूर्ण के मान को ज्ञात किया है वह किसी पिंड के लिए ज्ञात किया है, यानी किसी एक वस्तु के लिए जड़त्व आघूर्ण के मान को आप ज्ञात किए हैं। लेकिन अगर जड़त्व आघूर्ण के मान को किसी सतह के लिए यानी किसी सरफेस के लिए ज्ञात किया जाए तो उसका मान क्या होगा। तो इस वीडियो में हम लंबवत अक्ष प्रमेय के माध्यम से ये जानेंगे कि किसी सतह में उत्पन्न होने वाले जड़त्व आघूर्ण का मान क्या होगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम मान लेंगे कि हमारे पास कोई सतह है। अब यहाँ पर आप एक सतह देख रहे हैं तो यह सतह एक द्विविमीय संरचना है, यानी कहने का मतलब यह है कि टू डायमेंशनल सरफेस है। तो यहाँ पर हमने द्विविमीय सतह ले लिया है। अब यहाँ पर इसके दो अक्ष होंगे, एक एक्स अक्ष होगा और एक वाई अक्ष होगा। तो यहाँ पर हम इन दोनों अक्षों को ज्ञात कर लेते हैं। तो मान लेते हैं कि इस दिशा में एक्स अक्ष हो गया और ठीक इसी दिशा में हम मान लेते हैं ये y अक्ष हो गया। तो यहाँ पर इस दिशा में हमने x अक्ष और इस दिशा में हमने y अक्ष को ज्ञात कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, अगर हम इस सतह के लंबवत कोई सीधी रेखा खींच दें, यानी कुछ इस प्रकार से हम एक सीधी रेखा खींच दें तो ये क्या हो जाएगा? तो ये z अक्ष को दर्शाएगा, यानी यहाँ पर तीन अक्ष हो गए, एक x अक्ष हो गया, एक y अक्ष हो गया और एक z अक्ष हो गया। और इसी सतह में हमें जड़त्व आघूर्ण के मान को कैलकुलेट करना है या ज्ञात करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब हम इस सतह में जड़त्व आघूर्ण का मान ज्ञात करेंगे तो हर एक सतह के लिए अलग अलग मान प्राप्त होगा। एक्स अक्ष के लिए कुछ और मान प्राप्त होगा, वाई अक्ष के लिए कुछ और मान प्राप्त होगा और जेड अक्ष के लिए कुछ और मान प्राप्त होगा। तो यहाँ पर जब हम जड़त्व आघूर्ण का मान एक्स अक्ष के लिए ज्ञात करेंगे तो इसका मान हो जाएगा आई एक्स। ठीक इसी प्रकार से जब हम जड़त्व आघूर्ण का मान वाई अक्ष के परितः ज्ञात करेंगे तो इसका मान हो जाएगा आई वाई, और जब जड़त्व आघूर्ण का मान हम जेड अक्ष के परितः ज्ञात करेंगे तो इसका मान हो जाएगा आई जेड। अब यहाँ पर तीन मान निकल रहे हैं तो इनका टोटल वैल्यू क्या होगी, यानी इनका कुल जड़त्व आघूर्ण का मान क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर इस सतह में उत्पन्न होने वाले कुल जड़त्व आघूर्ण का मान हो जाएगा I Z is equal to I X plus I Y. यानी कहने का मतलब यह है कि जेड अक्ष के चारों तरफ उत्पन्न होने वाले जड़त्व आघूर्ण का मान वाई अक्ष के चारों तरफ उत्पन्न होने वाले जड़त्व आघूर्ण के मान और एक्स अक्ष के चारों तरफ उत्पन्न होने वाले जड़त्व आघूर्ण के मान के योग के बराबर होता है, यानी I Z is equal to I Y plus I X. अब यहाँ पर ये जो वैल्यू आपको प्राप्त हुई है इसे हम प्रूफ करेंगे, यानी सिद्ध करेंगे कि किस प्रकार से यह मान ज्ञात होगा, यानी I Z is equal to I Y plus I X के मान को हम प्रूफ करेंगे। तो यहाँ पर आपको जड़त्व आघूर्ण का मान ज्ञात करना पड़ेगा और जड़त्व आघूर्ण का मान ज्ञात करने के लिए यहाँ पर हम मान लेंगे कि इस सतह में कोई पिंड है, यानी m द्रव्यमान का कोई पिंड हम मान लेंगे। तो यहाँ पर हम मान लेंगे कि जो पिंड है वह बहुत छोटा सा पिंड है, यानी यहाँ पर स्थित है और पिंड का जो साइज है वह बहुत ही छोटा है। तो अगर पिंड का आकार बहुत ही छोटा होगा तो इसके द्रव्यमान को हम dm मान लेंगे, यानी यहाँ पर मान लेंगे कि पिंड बहुत ही छोटा है तो इसका द्रव्यमान dm है। अगर पिंड बड़ा होता तो उसका द्रव्यमान हम m मान लेते, लेकिन छोटे पिंड का द्रव्यमान हम dm मान लेंगे। अब यहाँ पर देखिए, अगर हमें इन अक्षों के चारों तरफ जड़त्व आघूर्ण का मान ज्ञात करना हो, यानी अक्ष के सापेक्ष अगर जड़त्व आघूर्ण का मान ज्ञात करना हो तो हमें क्या मालूम होना चाहिए। देखिए, जड़त्व आघूर्ण के लिए फार्मूला होता है I is equal to m into R square, जहां m द्रव्यमान है और I है अक्ष से दूरी। तो द्रव्यमान तो हमें यहाँ पे ज्ञात है, अब हमें अक्ष से दूरियों को ज्ञात करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम ये ज्ञात करेंगे कि x अक्ष से इस पिंड की दूरी क्या होगी। तो x अक्ष से पिंड की दूरी को हम ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर जब हम इस लाइन को मिला देंगे तो इसकी दूरी क्या हो जाएगी, इसकी दूरी को हम y से व्यक्त कर देंगे। देखिए, इस अक्ष पर आपने y को माना है तो ये जो दूरी हो जाएगी वो y हो जाएगी।
लेकिन अगर यही दूरी हम y अक्ष से ज्ञात करें तो इसका मान क्या होगा? तो y अक्ष और यहाँ पर इस पिंड को हम मिला देंगे कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर इस पिंड को और y अक्ष से मिला देंगे तो ये दूरी क्या हो जाएगी? ये दूरी x हो जाएगी, यानी इस दूरी को हम x कहेंगे। ठीक इसी प्रकार से जब हम z अक्ष और इस पिंड को मिला देंगे तो यहाँ पर इस दूरी का भी मान ज्ञात हो जाएगा। लेकिन इस दूरी को हम कुछ मान लेंगे तो मान लेंगे कि जो ये दूरी है वो r है। तो यहाँ पर हमें दूरियाँ ज्ञात हो गई और जो पिंड का द्रव्यमान है वह हमें पहले से ही ज्ञात है, यानी यहाँ पर पिंड स्थित है तो इसका द्रव्यमान हमें पहले से ही ज्ञात है। तो अब हम यहाँ पर जड़त्व आघूर्ण के मान को ज्ञात कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये ज्ञात करते हैं कि जब पिंड x अक्ष के परितः घूर्णन गति कर रहा था तो यहाँ पर उत्पन्न होने वाले जड़त्व आघूर्ण का मान क्या था? तो जड़त्व आघूर्ण का मान था I x, और आई एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? देखिए इसी फार्मूले से m इंटू आर स्क्वायर के फार्मूले से हम यहाँ पे आई एक्स की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो आई एक्स का मान हो जाएगा, देखिए m की जगह हम dm रखेंगे तो dm हो जाएगा, और r की वैल्यू क्या है, यानी r डिस्टेंस है, तो यहाँ पर जो दूरी है वह y है, तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी dm इंटू वाई स्क्वायर, और ये हो जाएगा हमारा समीकरण नंबर एक। ठीक इसी प्रकार से जब हम आई वाई की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो इसका मान क्या होगा? तो यहाँ पर जब हम आई वाई की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, आई वाई के मान को हम यहाँ पे ज्ञात कर लेते हैं, तो आई वाई का मान हो जाएगा I y is equal to D M into x square. देखिए ये दूरी x है, तो यहाँ पर जब ये इसके सापेक्ष घूर्णन गति करेगा तो ये क्या होगा, ये x दूरी लेकर के करेगा, तो यहाँ पर ये दूरी x हो जाएगी, तो आई वाई की वैल्यू हो जाएगी d m into x square, और इसे लिखेंगे समीकरण नंबर दो। ठीक इसी प्रकार से जब हम z अक्ष के सापेक्ष इसके घूर्णन गति को ज्ञात करेंगे तो यहाँ पे जो जड़त्वाघूर्ण उत्पन्न होगा उसका मान क्या होगा, यानी इस वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे। तो जब यहाँ पर पिंड इस z अक्ष के सापेक्ष घूर्णन गति कर रहा होगा तो उत्पन्न होने वाला जड़त्वाघूर्ण आई जेड है, तो आई जेड की वैल्यू को हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। तो आई जेड का मान क्या हो जाएगा, देखिए d m into R square, ये दूरी को आपने आर माना है तो यहाँ पर हम आर स्क्वायर लिख देंगे और ये हो जाएगा समीकरण नंबर तीन। अब यहाँ पर इस समीकरण नंबर तीन में देखिए, समीकरण नंबर तीन में हम कुछ बदलाव करेंगे, कुछ परिवर्तन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है dm इंटू आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर की वैल्यू को हम चेंज करेंगे। तो यहाँ पर आर स्क्वायर की वैल्यू कैसे चेंज होगी, देखिए आप इस त्रिभुज में देखिए, इस बिंदु को हम O मान लेते हैं, इस बिंदु को हम P मान लेते हैं और इसे हम Q मान लेते हैं, यानी त्रिभुज ओ पी क्यू में आप देखिए ये जो दूरी है आर, इसे आपने कर्ण मान सकते हैं, यानी इसे आप कर्ण मान सकते हैं, इसे आप लंब मान सकते हैं और ये जो दूरी है इसे आप आधार मान सकते हैं। तो यहाँ पर क्या फार्मूला होता है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, यानी यहाँ से वैल्यू निकल जाएगी R square is equal to x square plus y square, यानी ये जो दूरी है यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है इसे आप x मान सकते हैं, ये x है तो ये भी x होगा और ये y है, तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी r square is equal to x square plus y square.
अब इसी वैल्यू को उठा करके हम इसी जगह पर पुट कर देंगे, तो यहाँ से आई जेड की वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो यहाँ से आई जेड का एक नया मान मिल जाएगा और वो हो जाएगा I Z is equal to D M और आर स्क्वायर की जगह पर हम लिखेंगे x square plus y square और ये हो जाएगा समीकरण नंबर चार। अब यहाँ पर इस समीकरण में देखिए, यानी समीकरण चार में देखिए, यहाँ पर अगर इस कोष्ठक को खोल देंगे तो यहाँ पे मान परिवर्तित हो जाएगा। तो यहाँ पे इस समीकरण को हम हल करेंगे तो यहाँ से आई जेड की वैल्यू हो जाएगी I Z is equal to D M into x square, D M into x square हो जाएगा plus D M into y square. तो इस तरीके से यहाँ पे वैल्यू मिल गई हमें। अब यहाँ पे D M into x square को आप देखिए इसका मान क्या है, तो देखिए D M into x square का मान है आई वाई। तो यहाँ पर इस जगह पर हम लिख देंगे आई इंटू वाई। अब यहाँ पे लिखा हुआ है D M into y square, तो D M into y square का मान है आई एक्स, तो यहाँ से हम आई एक्स लिख देंगे। तो यहाँ से आई जेड की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखिए यहाँ से आई जेड की वैल्यू हो जाएगी I Z is equal to I Y plus I x. तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे ये सिद्ध कर लिया कि जेड अक्ष के सापेक्ष उत्पन्न होने वाला जड़त्व आघूर्ण एक्स अक्ष के सापेक्ष उत्पन्न होने वाले जड़त्व आघूर्ण और वाई अक्ष के सापेक्ष उत्पन्न होने वाले जड़त्व आघूर्ण के योग के बराबर होता है, यानी I Z is equal to I Y plus I x. तो यहाँ पर हमने लंबवत अक्ष के प्रमेय को समझ लिया और इसके मान को भी कैलकुलेट कर लिया। अब हम ये ज्ञात करेंगे कि जो लंबवत अक्ष प्रमेय है वह किस कंडीशन में अप्लाई होता है, यानी किन किन परिस्थितियों में लागू होता है और किन किन परिस्थितियों में लागू नहीं होता है, यानी इसकी भी कुछ सीमाएँ होती हैं, इसकी भी कुछ शर्तें होती हैं। तो आइए अब हम ये जानते हैं कि लंबवत अक्ष प्रमेय की शर्तें क्या होती हैं। तो लंबवत अक्ष प्रमेय की जो सबसे पहली शर्त होती है वह होती है सतह का टू डायमेंशनल होना, यानी सतह दो विमीय होना। दो विमीय सतह के लिए यह प्रमेय अप्लाई होता है, लागू होता है। अब यहाँ पर जो दूसरी शर्त होती है वह ये होती है कि एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष, ये तीनों ही अक्ष एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए, एक दूसरे के लंबवत होने चाहिए। यानी कहने का मतलब है कि एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष तीनों ही एक दूसरे के लंबवत होने चाहिए। और इसी के पश्चात यहाँ पर जो तीसरा शर्त होता है वह ये होता है कि जो एक्स अक्ष है और जो वाई अक्ष है वह इसी सतह से होकर के गुजरना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप जेड अक्ष को इसमें सतह में कर दीजिए और वाई अक्ष को सतह के लंबवत कर दीजिए, ऐसे में नहीं मान आएगा। एक्स अक्ष और वाई अक्ष सतह से होकर के गुजरना चाहिए, यानी कहने का मतलब है कि एक्स और वाई अक्ष सतह में ही होना चाहिए, तभी यहाँ पर हम लंबवत अक्ष प्रमेय को अप्लाई कर सकते हैं।
अब यहाँ पर एक चौथी कंडीशन भी उत्पन्न होती है। देखिए, अगर कोई बॉडी है, यानी कहने का मतलब यह है कि कोई पिंड है, तो उस पिंड में क्या होता है, उस पिंड का द्रव्यमान होता है, और जो पिंड का पूरा द्रव्यमान होता है वह पिंड के किसी एक बिंदु पर केंद्रित होता है, पिंड के अंदर ही किसी एक बिंदु पर केंद्रित होता है। तो यहाँ पर जो सतह है, कोई जरूरी नहीं है कि वह द्रव्यमान केंद्र से ही होकर के गुजरे, यानी कहने का मतलब है कि एक्स अक्ष हो या वाई अक्ष हो या जेड अक्ष हो, वह द्रव्यमान केंद्र से बाहर भी हो सकता है और द्रव्यमान केंद्र के ऊपर भी हो सकता है, यानी कोई जरूरी नहीं है कि वह द्रव्यमान केंद्र पर ही हो। तो इस प्रकार से इस वीडियो में हमने ये जाना कि लंबवत अक्ष प्रमेय क्या होता है और इसके मान को किस प्रकार से कैलकुलेट किया जा सकता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा।